नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आज आपके लिए इस वीडियो में साइंस का टेस्ट सेट पेपर लेकर आया हूं। ये वीडियो मैंने सभी एग्जाम्स को टारगेट करते हुए सेट किया है। इसमें आपके लिए साइंस की तीनों स्ट्रीम्स के क्वेश्चंस मिलेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। एक चैंपियन की तरह वीडियो सॉल्व करिए और चेक करिए कि साइंस में आपका स्टेटस क्या है। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए पाँच सेकंड का आपको समय मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच मान कितना होता है? ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। क्या उत्तर होगा इसका बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच अप्रॉक्स 7.4 होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 7.4। पीएच आपको पता ही होगा, सात से कम रहता है अम्लीय, सात से ज़्यादा रहता है क्षारीय और सात रहता है तो उदासीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। सफेद रक्त कण अर्थात व्हाइट ब्लड सेल्स डब्ल्यूबीसी का मुख्य काम क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो व्हाइट ब्लड सेल्स का मुख्य काम होता है रोग प्रतिरोधक क्षमता को धारण करना। व्हाइट ब्लड सेल्स हमारे शरीर की आर्मी कही जाती है। आर्मी का काम क्या होता है? दुश्मनों से लड़ना। इसी प्रकार डब्ल्यूबीसी भी रोगों से लड़कर हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किसके द्वारा रुधिर अर्थात रक्त के प्लाज्मा में एंटीबॉडी का निर्माण होता है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा लिम्फोसाइट। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। लिम्फोसाइट के द्वारा रुधिर में प्लाज्मा में एंटीबॉडीज का निर्माण होता है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीन को एमिनो एसिड्स यानी कि एमिनो अम्ल में विघटित करता है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बात करें कौन सा एंजाइम प्रोटीन को एमिनो एसिड्स में विघटित करता है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा पेप्सिन। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी में बहुत पूछा जाता है ये प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो शरीर के यकृत में पित्त का निर्माण होता है। अगर आपने कोई भी एग्जाम दिया होगा तो ये क्वेश्चन अपने एग्जाम में ज़रूर आपने सॉल्व किया होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का। नेक्स्ट देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतक की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पनीर। पनीर में क्या होता है? प्रोटीन। और प्रोटीन को बॉडी बिल्डर भी कहा जाता है। बॉडी बिल्डिंग करने के लिए प्रोटीन लेना बहुत आवश्यक होता है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आहार जो है पनीर, इनमें से शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है। जो भी जिम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। घाव भरने में सहायक विटामिन कौन सा है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो घाव भरने के लिए विटामिन सी सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है। आंवला विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता है? चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विटामिन सी शरीर में भंडारित नहीं होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। होने को तो विटामिन बी भी ऑप्शन हो सकता है, लेकिन अगर दोनों एक साथ आते हैं और ऑप्शन में उपर्युक्त दोनों नहीं दिए हुए हैं तो आपको विटामिन सी आंसर लगाना है। अगर उपर्युक्त दोनों वाला ऑप्शन आता है तो बी और सी दोनों सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। एंथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो एंथोलॉजी में फूलों का अध्ययन किया जाता है। फूलों की शाखा, फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी में करते हैं। विज्ञान की शाखाएँ एग्जाम में पूछी जाती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट होता है, क्वेश्चन याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रेशम कीट पालन सेरीकल्चर कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एपीकल्चर किसे कहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर शेयर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है, क्या उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए? चलिए देखते हैं। तो पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव है नील हरित शैवाल। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विकासवाद का सिद्धांत डार्विन ने दिया था, बहुत फेमस है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ये क्वेश्चन ही बहुत फेमस है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर आपके सामने। निम्न में से कौन वास्तविक रूप से मछली है, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा समुद्री घोड़ा। नाम घोड़ा है लेकिन वास्तविक रूप से समुद्री घोड़ा एक मछली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सीधे अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही हो जाएगा एक्डिना। कहने को तो ये स्तनधारी है लेकिन बच्चे नहीं देता है, अंडे देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से कौन उड़ने वाले स्तनपायी में से एक है, क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। उड़ने वाले स्तनपायी ऑप्शन नंबर चमगादड़ है, इसमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? हीमोग्लोबिन से संबंधित अब हम कुछ क्वेश्चंस पढ़ेंगे, बताइए इसका आंसर क्या है।
चलिए देखते हैं। तो हीमोग्लोबिन जो है मानव रक्त में पाया जाने वाला पदार्थ है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मानव शरीर में हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन के परिवहन का काम करता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। रक्त में लाल रंग जो होता है वो किसके कारण होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रक्त में लाल रंग जो है हीमोग्लोबिन के ही कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसके रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जब एक व्यक्ति जब है वृद्ध हो जाता है तो उसका रक्तचाप जो है घट जाता है। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस उपकरण का प्रयोग रक्तचाप को मापने के लिए करते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रक्तचाप को मापने के लिए स्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका साइंस का टेस्ट सेट पेपर। कैसा आपका टेस्ट रहा, क्या आपका स्कोर रहा, ज़रूर अपना कमेंट शेयर करें। अगर आप साइंस की लाइव क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो free live class per day है। रात में आठ बजे से साइंस की लाइव क्लास होती है, रात में आठ बजे से नौ बजे तक सिर्फ एक घंटे के लिए। आप रोज़ एक घंटे की लाइव क्लास में आ सकते हैं। हम साइंस के सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपके लिए कराते हैं, जो आप सिर्फ उतने ही अगर पढ़ रहे हैं तो एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट आने के चांसेस हैं। इससे पहले भी हमने टेस्ट सेट वीडियो बनाए हैं जिनकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड की है, आप उनको भी लगा सकते हैं। चैप्टर्स वाइज तो आपके लिए मिल जाएंगे और सब्जेक्ट्स वाइज मैंने अपलोड कर दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, कंप्यूटर के, ज्योग्राफी के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायो के, पॉलिटी के, इस प्रकार करते हुए ग्यारह सब्जेक्ट्स की लिंक आपके लिए कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। हर प्लेलिस्ट में लगभग लगभग चालीस से पचास वीडियो हैं, तो मोस्टली आपके हर सब्जेक्ट्स को कवर कर सकते हो अगर आप पूरी तरीके से डेडिकेटेड होकर पढ़ाई करते हो तो। कैसा लगा आपके लिए क्वेश्चन सेट, क्या रहा आपका एक्सपीरियंस? अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको डेली टेस्ट सेट पेपर मिल सके। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों को एज अ चैलेंज भी शेयर कर सकते हैं आप। वीडियो लग, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करते जाइएगा। मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपना ध्यान रखें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, जहां रहें ज़बरदस्त रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।